Hindi Foodzone चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। यहाँ पर आपको बहुत ही आसान रेसिपीज़ मिलेंगी, वो भी हिंदी में। तो इस चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और चलिए चलते हैं हम फटाफट आज की रेसिपी देख लेते हैं।
सब्ज़ी हम कढ़ाई में बनाएंगे दोस्तों। तो मैंने कढ़ाई को गैस पर चढ़ा लिया है। अब हम इसमें तेल ऐड करेंगे। तेल हम यहाँ पर सिर्फ एक टेबलस्पून ही डालेंगे और सब्ज़ी तीन से चार लोगों के लिए बनकर तैयार होगी। एक टेबलस्पून तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें आधा चम्मच डाल देंगे जीरा। जीरा अच्छी तरह से पकाना है। इसके बाद हम इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज डालेंगे, लेकिन बारीक काट करके प्याज को डालेंगे। इसके बाद अब प्याज को हमें पकाना है। मीडियम टू हाई फ्लेम में आप रख सकते हैं आँच को, और इसके साथ ही साथ इसे बराबर चलाते रहना है। प्याज जब हम हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी तो हम एक बड़ा चम्मच इसमें ताज़ा कुटा हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। बहुत ही बेसिक तरीका है, लेकिन पूरा तरीका आप देखिएगा, कुछ थोड़े बहुत जो चेंजेस हैं वो इस सब्ज़ी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। रोज़मर्रा में आलू मटर का सीज़न भी आने वाला है और अक्सर हम बनाते हैं, तो एक बार इस तरह से बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल। देखिए प्याज में काफ़ी अच्छा कलर आ गया है, आपको दिख रहा होगा। तो हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे एक चम्मच, अच्छा सा कलर लाने के लिए। इसके साथ ही साथ आधा चम्मच यानी हाफ टी स्पून डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, कुछ लाल मिर्च पाउडर इसमें तीखापन बढ़ाने के लिए। साथ ही साथ इसमें डाला है धनिया पाउडर एक बड़ा चम्मच, और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर नमक और थोड़ा सा पानी डाल दिया है क्योंकि सूखे मसाले जले नहीं। देखिए मसाले अच्छी तरह से मिला लिए हैं और इन्होंने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का बारीक काट करके टमाटर डाल देंगे। टमाटर अगर देसी वाले हैं तो आप थोड़े ज़्यादा भी डाल सकते हैं, टमाटर से रंगत भी अच्छी आती है। और आलू मटर यानी सर्दियों के सीज़न में या फिर कभी भी आप आलू मटर बनाएं तो टमाटर उसमें थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है। अब इस जो टमाटर और प्याज का जो मसाला है इसे हमें काफ़ी अच्छी तरीके से पकाना है। देखिए कितनी बढ़िया तरीके से इसने तेल छोड़ दिया है। तो हम इसमें अब डाल देंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला, या फिर अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा गरम मसाला आप डाल सकते हैं। फ्रोजन मटर या ताज़ा मटर आप इसमें डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर आधा कप डाल दिया है हरा मटर। मटर को इस मसाले के साथ में एक मिनट तक हम भून लेंगे। टमाटर काफ़ी अच्छी तरीके से मैश हो गए हैं। हल्के हल्के हाथों से टैप करते रहिए और अगर आपको लगे तो बीच बीच में आप एक एक चम्मच इसमें पानी मिला सकते हैं। ऐसा करने से इसे मसाला बहुत ही अच्छी तरीके से पकता है। जैसे देखिए मैंने थोड़ा सा मसाला पानी यानी मिला दिया है। इस तरह से जो मसाला है उसको हम थोड़ी ज़्यादा देर तक भून पाते हैं, वो भी कम तेल में, और सब्जी में रंगत और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। तो अब आपको ये मसाला दिख ही रहा होगा कि ये कितना टेस्टी, अभी से ये कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो बस अच्छी तरीके से इसे मिला लेना है, ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट के लिए ही मिलाना है।
और इसके बाद हम इसमें उबले और मैश किए हुए आलू डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के उबले और मैश किए हुए आलू डाले हैं। तो आलू को पूरी तरह से मैश नहीं करना है हल्के हल्के टुकड़े रहने चाहिए, यानी कि मोटा मोटा बस तोड़ लेना है हाथों से और चाकू से भी नहीं काटना है इसको। इसके बाद आलू डालने के बाद में इस मसाले के साथ आलू और मटर को हम एक दो मिनट तक और फ्राई करेंगे। ऐसा करने से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। जब भी सब्जियाँ बनाएँ तो मसाले के साथ उन्हें दो मिनट तक ज़रूर फ्राई करें। पानी डालने में जल्दबाजी ना करें। जितना जल्दी आप पानी डाल देते हैं बिना फ्राई किए थोड़ा सा सब्ज़ी में वो जो स्वाद होता है, सुगंध होती है, वो नहीं आ पाती है। दो मिनट तक भूनने के बाद में हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हम धीरे धीरे करके डालेंगे, एक साथ पानी पूरा नहीं डालेंगे। तो अभी मैंने एक गिलास से भी कम पानी डाला था इसमें। आप एक बार चम्मच से मिक्स कर लीजिए, अच्छी तरह से इसे देख लीजिए, कंसिस्टेंसी देख लीजिए। आलू उबली हुई हैं तो थोड़ा पानी आप इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं, यानी बढ़िया आपका तरी वाला आलू मटर बनकर तैयार होगा ढाबा स्टाइल, क्योंकि आलू इसमें मैश्ड पड़ा हुआ है तो काफ़ी गाढ़ी सब्ज़ी आपकी बनकर तैयार होगी। तो कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रखिए। चावल वगैरह में परोसने वाले हैं तो थोड़ा सा रसा ही अच्छा लगता है, रसेदार सब्ज़ी। देखिए अच्छी तरह से ये मिल गई है। तो अब इसमें नमक एडजस्ट कर लीजिए, तो थोड़ा नमक मैं और मिला देती हूँ। टेस्ट कर लीजिए और इसे पकने दीजिए। रंगत देख रहे हैं ना ऊपर कितनी अच्छी आ रही है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल ज़रूर करें, स्वाद के साथ साथ रंग भी बहुत अच्छा आता है। इसे धीमी धीमी आंच में यानी मीडियम फ्लेम में हम इसे पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए, तब तक जब तक जो कंसिस्टेंसी है वो आपकी अपनी मनपसंद नहीं हो जाती है। अब सब्जी काफ़ी गाढ़ी हो गई है, पकते पकते धीरे धीरे आंच में पकाया है तो, और ऊपर इसने तेल भी छोड़ दिया है तो ऊपर तेल भी तैरने लगा था, आपने देखा। तो अब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। हरा धनिया है तो आप इसे डाल सकते हैं, मेरे पास इस टाइम नहीं उपलब्ध है। और मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ कि ये कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। अगर आप इसे पूड़ियों के साथ गर्मा गर्म करारी पूड़ियाँ या चावल के साथ परोसेंगे ना तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो इसे थोड़ा सा जैसे ही ठंडा करेंगे ना, ये और भी गाढ़ी होगी, इसका स्वाद और भी बढ़कर यानी उभर करके आएगा। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये आलू टमाटर की स्वादिष्ट सब्जी, आलू मटर की जो सब्जी है, आलू मटर टमाटर की, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को प्लीज़ subscribe कर लीजिए। मैं इसी तरह के बहुत ही आसान वीडियो share करती हूँ।